राज़त के पूरा धियान धनवली और वहुवली पर हमारी पूर्मता भूमका है हमारी भूमका हमारी जैनिंग के साथ अब लड़ाय वो भर हो गए आपको लड़ाय यहां नहीं अनंद सिंग आपके दोस्त हुआ करते थे बिल्कुल अभी भी दोस्त है इसमें कोई कमी नहीं है ने रहेगा नमस्का डिपब्लिकन यूज के साथ मैं हूं अंकिता सिंग सियासी अखारे में दुस्मनों को पठखनी देने के लिए घात पठी घात का खेल तेजी से चल रहा है मुंगेर के मैदान का महा मुकाबला तो बेहत खास है क्योंकि यहां एक तरफ मुख मंत्री नितिष कुमार के बेहत खास ललन सिंग तो दूसरी और मुकामा के बिधायक अननन सिंग मुंगेर के अखारे में अब अनंद सिंग के लिए सबसे बड़ी मुसीबत बनकर सामने आ गया है पर उनके ही खास राम बदन राए बाहुपली बिधायक अनंद सिंग से कभी दोसी की दुखाई देने वाले राम बदन राए अब उनके ही खिलाब चुनाव परचाड मैदान में कूछ गया है पुर्बिधान पार्टत राम बदन राए जदियों में सामिर हो चुके हैं जदियों की सदस्तिता लेने के बाद राम बदन राए मुंगेर में खासे सक्रिये हैं अपने समर्थकों को उन्होंने हर हाल में ललंसी को जिताने का संदेश दिया है। रामबदर राय का कहना है कि राज़त ने अतिपिट्रा समाज की घोर उपेक्षा की है। उन्होंने कहा कि नितिस कुमार ने अतिपिट्रा समाज को सम्मान दिया है। इसलिए वही जदियों में सामिड हुए हैं। उन्होंने राजत बर्धन बली और बाहुपली को तर्जी देने का आरोप लगाया है। अभी पर्चार का कार्ज करन चल लगा है, अभी हम लक्षी सरह जा रहे हैं। कल से मेरा छितर भर्मन है जिन संपत है। मुगर लोग सभा सीट पर आप कभी दावेदार हुआ करते था। इसी कौन सी पड़ स्थिती हुई कि आपको अब जदियों में आना पड़ा। किसके लिए इसे जिमेबार किसको मानिएगा। जो बेवस्था अभी बनी हुई। मुगर लोग सभा सीट पर आपकी क्या भूमिका होगी। अमारी पूमता भूमिका है, हमारी भूमिका हमारी जोइनिंग के साथ अब लगन सिंग सबर्थन का मतलब यह भूआ कि लराय वो भर हो गए। आपको बता दे कि रामबदर राय मुंगेर लोग सभाज खेत्र के सभी बिधान सभाज खेत्रों में जन्सम पर अभियान चला रहा है उन्होंने कहा कि मुंगेर से जदियों पर्ट्यासी लालन सिंग के जिस्ट फुलेशित है बढ़को जालन सिंग कि जिस्ट फुलेश उन्होंने के सतंट के जिस संखवाट नंद घ्रत पाराण सिंगा长